सुजानपूर टीरा में चौगान में फैली हुई गंदगी से सुबा शाम गुमने बालों के लिए मुसीवत बनती नजरा रही है जिसके लिए ना तो परशासन सफाई करवाते नजरा रहे हैं और ना ही नगरपरशट के करमचाईरी सफाई करते नजरा रहे हैं जिससे साफ जाहिर हो रहा है कि होली उत्सफ के दोरान चोगान कमाई का ही जरिया बनकर रह गया है परशाशन को इसकी संदर तक से कोई लेना देना नहीं है गंदगी के कारण लोगों में भी चर्चा बनी हुई है परशाशन दुकानों को लगवा कर कमाई करने में ही जुटा हुआ उन्होंने नगरपरशद करमचारियों और परशाशन अधिकारियों से गुहार लगाई है कि चौगान की सफाई की तरफ विशेश दियान दिया जाए ताकि बहर से आने वाले लोगों के लिए ये चौगान सुंदर दिखे नगरपुषित के कार्यकारी अधिकारी संजे कुमार से बात की गई तो उन्होंने बताया कि हर महीने तीन दिन चोगान की सफाई के लिए रखे गए हैं आने वाले दिनों में चोगान की सफाई के लिए बिशिश अभियन छेड़ा जाएगा